मुझसे कोट में उलजने से बेटर यही होगा गोविंद कि मौमले को बाहर ही रफा दफा कर देते हैं तुम तो जानते ही हो कि इंदर जीत चड़ा कभी शिकस्त नहीं खाता चड़ा तुने कभी बच्चों को बिजली की तार से पतंग उतारते देखा हैं क्या कुछ तारे ऐसी होती हैं जिसमें से उलजी हुई पतंग बच्चे भी उतार लाते हैं यह और बात है दामिनी के केस को छेड़ कर जो तार तुने छू लिया है बिजली का वो जटका लगेगा के तु जटक न भूल जाएगा रसी जल गई पर बल नहीं गया गुपता चार लाक देने को तयार है एक छोकरी की इज़त के लिए यह रकम बहुत है बहुत तरक्की कर ली चड़ा कानून की दलाली से इज़त की निलामी तक आ गए इस पेशे को भड़वाकिरी कहते हैं गुवन चला मत नहीं तो यह केस यही रफा दफा कर दूगा ना तारीख ना सुनवाई सीधा इंसाफ वो भी तावर तौप चड़ा समझाओ इससे समझाओ ऐसे खेलोने बाजार में बहुत बिकते हैं मगर इसे खेलने के लिए जो जिगर चाहिए ना वो दुनिया के किसी बाजार में नहीं बिकता मर्द उसे लेकर पैदा होता है और जब ये धाई किलो का हाथ किसी पर पड़ता है ना तो आदमी उटता नहीं उट जाता है इस सब का जवाब कल अदालत में दूगा और हाँ अगर अदालत में तुने कोई बत्तमीजी की तो वही मारूंगा जज ओर्डर ओर्डर करता रहेगा और तू पितता रहेगा रिलेक्स बाइ कफ लड़ता है का अधई करता है झाल झाल